आज की क्लास में हम आ राइट करना सीखेंगे। ओके, आ हम कैसे बनाएँगे, कैसे राइट करेंगे, आज की क्लास में आपको मैं बताती हूँ। आ राइट करने के लिए हमने कई आपको बेसिक स्ट्रोक्स लास्ट क्लास में बताया है। यस, ये देखिए मैंने आपको प्रैक्टिस कराई थी। आज की क्लास में हम लोग इसी की हेल्प से आ राइट करना सीखेंगे। यस, तो स्टार्ट करते हैं। यस, आ हम कैसे राइट करेंगे, कैसे बनाएँगे, मैं आपको आज सिखाती हूँ। यस, हम थ्री की हेल्प से और स्टैंडिंग स्लीपिंग लाइन की हेल्प से आ राइट करना सीखेंगे। यस, तो हम कैसे बनाएँगे, आपको थ्री डॉट की हेल्प से आ राइट करना है। थ्री डॉट्स आपको पता है, मैंने आपकी आपको कई क्लासों में रिवाइज किया है। यस, तो हम स्टार्ट करते हैं। थ्री डॉट्स कौन सा होता है हमारा? Papa dots, mamma dots and baby dots. अब हम थ्री डॉट की हेल्प से फर्स्ट सबसे पहले हम थ्री राइट करेंगे। यस, क्योंकि यहाँ पर ये देखिए थ्री है जो मैंने यहाँ पर आपको प्रैक्टिस कराई थी। यस, इसी की हेल्प से हम यहाँ पर आर राइट करेंगे। यस, आर ये थ्री सबसे पहले हम थ्री राइट करेंगे। तो थ्री राइट करने के लिए हम थ्री डॉट्स की हेल्प लेंगे। यस, फर्स्ट डॉट है papa dots and second dots है mamma dots and third dots है बेबी डॉट्स। ओके, यहाँ पर हमने स्लीपिंग लाइन पहले से ड्रॉ कर ली है। आप लोग भी अपनी कॉपी में स्लीपिंग लाइन ऐसे ड्रॉ कर लीजिए। ओके, जिससे आपको आर राइट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, तो मैंने यहाँ पे थ्री डॉट्स रख लिया है। अब हम थ्री राइट करेंगे। मैंने आपको कहा था कि ये कुछ बेसिक स्ट्रोक्स हैं, बट आप इसको थ्री बोल सकते हैं। थ्री राइट करने के लिए आपको मैंने क्लास में पिछली राइट कर्व ड्रॉ करना सिखाया था, तो हम राइट कर्व की हेल्प से यहाँ पे थ्री ड्रॉ करेंगे। यस, तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल पापा डॉट्स पे पेंसिल रखा और स्लोली स्लोली अपने हैंड को मूव करते हुए राइट साइड से मूव करते हुए डाउन में लाते हुए मम्मा डॉट से ज्वाइन करेंगे। Yes, this is right curve. Two right curve की हेल्प से हम थ्री राइट करेंगे। यस, अब हम फर्स्ट राइट हमारा राइट कर्व ड्रॉ हो गया है। अब हम second right curve first dot sorry first right curve से ज्वाइन करके सेकेंड राइट कर्व ड्रॉ करेंगे और मम्मा डॉट से ज्वाइन करते हुए पेंसिल को मूव करते हुए डाउन की ओर लाते हुए बेबी डॉट से ज्वाइन करेंगे। Yes, this is three. Yes, ये हमारा थ्री राइट हो गया। ओके, अब हम ये फर्स्ट राइट कर्व के मिड में सॉरी फर्स्ट राइट कर्व का जहां पर मैंने स्टॉप किया है वहीं पर मिड वहीं पर हम लोग जहां पे स्टॉप करते हैं वहीं पर हम लोग एक one small sleeping line draw करेंगे। Yes, this is one sleeping line small. Yes, अब हमने स्मॉल स्लीपिंग लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब एक हम स्टैंडिंग लाइन स्लीपिंग लाइन को ज्वाइन करते हुए अप से डाउन की ओर ड्रॉ करेंगे और स्लीपिंग लाइन जो हमारी है उसको ज्वाइन करते हुए एक स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करेंगे। Yes, this is yes this is आ। इसी तरह आपको आ राइट करना है। ओके, आपको ये माइंड में रखना है कि सबसे पहले हम राइट कर्व ड्रॉ करेंगे, फिर फर्स्ट राइट कर्व को ज्वाइन करते हुए एक और राइट कर्व ड्रॉ करेंगे। यस, फिर मिड में राइट कर्व जहां फर्स्ट स्टॉप होता है वहीं पर मिड में one small sleeping line draw करेंगे। यस, फिर स्लीपिंग लाइन को ज्वाइन करते हुए अप से डाउन की ओर एक हम स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करेंगे। यस, यहाँ पर ये देखिए standing line, sleeping line and right curve की हेल्प से हमने यहाँ पर आ राइट किया है। इसी तरह आपको आ राइट करना है। Yes, this is a, this is a. Can you tell me student? Yes, yes, a, yes. इसी तरह आ हम राइट करेंगे। ओके, फिर से मैं रिपीट करती हूँ, आ हम कैसे राइट करेंगे। ओके, मैंने यहाँ थ्री डॉट की हेल्प से हमें थ्री राइट करना है। यस, हम थ्री डॉट्स रख लिए हैं। First dot papa dots, second dots mamma dots and third dots baby dots. Yes, अब हम पापा डॉट्स से मम्मा डॉट्स तक ज्वाइन करेंगे और एक राइट कर्व ड्रॉ करेंगे। Yes, this is right curve. अब हमने यहाँ बेबी सॉरी यहाँ मम्मा डॉट्स से ज्वाइन कर लिया है। अब हम मम्मा डॉट से बेबी डॉट तक ज्वाइन करेंगे और एक राइट कर्व और ड्रॉ करेंगे। फर्स्ट राइट कर्व से डाउन से ज्वाइन करते हुए एक और राइट कर्व ड्रॉ करेंगे। यस, दिस इज थ्री। ये हमारा थ्री राइट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, ये हमने जो फर्स्ट राइट कर्व ड्रॉ किया है इसके जहां पर हम स्टॉप करते हैं वहीं पर हम एक one sleeping small line draw करेंगे। One small sleeping line draw करेंगे। यस, ये देखिए मैंने ड्रॉ कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम स्लीपिंग लाइन को ज्वाइन करते हुए अप से डाउन की ओर वन स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करेंगे। यस, और हम वन स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करेंगे स्लीपिंग लाइन को ज्वाइन करते हुए। यस, अप से डाउन की ओर एक वन स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ किया। Yes, this is a, this is a, what is this is a. इसी तरह आपको अ राइट करना है। यस, ये देखिए अ मैंने राइट किया है। इसी तरह आपको अ राइट करना है। यस, फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे, मैं फिर से रिपीट करती हूँ। थ्री डॉट्स रखेंगे, first dot papa dot, second dot mamma dots and third dots baby dots. Yes, अब फर्स्ट डॉट से सेकंड डॉट तक ज्वाइन करेंगे और राइट साइड से मूव करते हुए राइट कर्व ड्रॉ करेंगे। यस, स्लोली स्लोली पापा डॉट से मम्मा डॉट से ज्वाइन करेंगे और राइट साइड से मूव करते हुए स्लोली स्लोली अपने हैंड को मूव करेंगे और मम्मा डॉट से ज्वाइन करेंगे। यस, ये देखिए मैंने राइट कर्व ड्रॉ कर लिया। अब एक राइट कर्व और वन ड्रॉ करेंगे क्योंकि दो राइट कर्व ज्वाइन करके हम थ्री ड्रॉ करेंगे। यस, अब हम मम्मा डॉट से ज्वाइन करते हुए डाउन करते हुए बेबी डॉट से ज्वाइन करेंगे। यस, दिस इज थ्री। ये हमारा थ्री राइट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, जहां पर हम लोगों ने राइट कर्व स्टॉप किया है फर्स्ट, वहीं पर मिड में, सॉरी वहीं पर जहां पर स्टॉप किया है वहीं से हम one small sleeping line draw करेंगे। यस, ये देखिए हमारा स्लीपिंग लाइन ड्रॉ हो गया है स्मॉल। अब हम क्या करेंगे, स्लीपिंग लाइन को अब हम स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करेंगे अप से डाउन की ओर और स्लीपिंग लाइन को जोड़ते हुए वन स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करेंगे।
तो स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर हम लोग बिना डॉट की हेल्प से आ राइट करेंगे। यस अब हम क्या करेंगे? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल ये देखिए हम लोगों ने थ्री पहले बनाना सीखा था। अब हम यहाँ पर थ्री राइट करेंगे। जिसे हम आप बोल सकते हैं पहले right curve first and second right curve yes तो थ्री थोड़ा सा आसानी होगी हमको राइट करने में और बोलने में भी। यस लाइन को ज्वाइन करते हुए ये दे, ये देखिए ये हमारा थ्री राइट हो गया। यस अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे? One small three line sorry sleeping line draw करेंगे। थ्री के जो हमारा थ्री है इसमें मिड में जो थ्री के वहाँ पे वन स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करेंगे। Small yes this is sleeping line and next one standing line yes sleeping line को ज्वाइन करते हुए वन स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ किए अप से डाउन किया। यस दिस इज़ अ इसी तरह आपको आर राइट करना है। बिना डॉट्स के हम यहाँ पर आर राइट कर रहे हैं। सबसे पहले हम थ्री राइट करेंगे। यस स्लोली स्लिप हैंड को मूव करना है। यस ये देखिए हमने थ्री राइट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे? नेक्स्ट थ्री के जो मिड में हम one small sleeping line draw करेंगे। Yes this is sleeping line and next sleeping line को ज्वाइन करते हुए वन स्टैंडिंग लाइन अप से डाउन की ओर राइट करेंगे। यस दिस इज़ अ इसी तरह अपनी कॉपी में आपको राइट करना है। ओके यस रिपीट करती हूँ फिर से। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल क्या करेंगे? Tell me tell me three yes three write करेंगे। यस ये देखिए हमने थ्री राइट कर लिया। अब हम क्या करेंगे? थ्री के मिड में जो हमने थ्री राइट किया इसके मिड में हम लोग one small sleeping line draw करेंगे। Yes this is sleeping line and next sleeping line को ज्वाइन करते हुए स्टैंडिंग लाइन एक ड्रॉ करेंगे। यस अप से डाउन की ओर। यस दिस इज़ अ इसी तरह आपको छोटा आ ड्रॉ करना है। यहाँ पर हमने थ्री डॉट की हेल्प से आपको आ राइट करना सिखाया था। अब हमने यहाँ पर बिना डॉट की हेल्प से आ आ राइट करना आपको बताया। ओके इसी तरह हम आ राइट करेंगे। मैं फिर से रिपीट करती हूँ। मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ कि आपको आ राइट करने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ओके तो स्टार्ट करते हैं। आ राइट करने के लिए हम क्या करेंगे? थ्री राइट करेंगे। Yes sleeping line one small yes and standing line yes up next repeat again three write करेंगे।
Sleeping line one small and standing line. Yes, अ। इसी तरह आपको राइट करना है। नेक्स्ट थ्री राइट करेंगे। Yes, one sleeping line, one sleeping line and and one standing line. Yes, this is a. इसी तरह आपको आ राइट करना है।